जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, बहुत दिनों से आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर DL नामकरण या DL nomenclature जो होता है वो हमको क्लियर नहीं है, उसके लिए हिंदी में कोई वीडियो बना दीजिए, क्योंकि जब हम लोग जाते हैं पढ़ने के लिए तो वहां पे सब चीजों को इंग्लिश में बताया जाता है, हमको दिक्कतें होती हैं। तो भाई अब बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मेरा दावा है कि ये वीडियो देखने के बाद आपको हमेशा के लिए DL आपेक्षिक विन्यास या नोमेनक्लेचर क्लियर हो जाएगा। तो आइए फिर जानते हैं क्या होता है DL आपेक्षिक विन्यास। एमिल फिशर ने 1908 में ज्ञात कार्बोहाइड्रेटों की त्रिविम संरचना को सरलता के लिए द्विविमीय संरचना द्वारा DL नामकरण का मानक प्रस्तुत किया, जिसे कार्बनिक यौगिकों का आपेक्षिक या सापेक्षिक विन्यास कहा जाता है। देखिए हुआ क्या था, बात है 1908 की। उस समय एमिल फिशर नाम के वैज्ञानिक थे, उनके समय में बहुत थोड़े से मोनोसेकेराइड की खोज हुई थी। अब वहां पे उनकी त्रिविम संरचना को कैसे व्यक्त करें, सवाल ये था, क्योंकि त्रिविम संरचना को व्यक्त करने के लिए, दिखाने के लिए थोड़ी सी कठिनाई आती थी विद्यार्थियों को। तो उन्होंने सोचा कि भाई इस कठिनाई को कैसे हम लोग दूर करें, और ये सोचते सोचते फिशर साहब ने एक नया नामकरण दिया जिसका नाम पड़ा DL आपेक्षिक विन्यास या फिर सापेक्षिक विन्यास। यहाँ पे इस नामकरण में उस त्रिविमीय जटिल संरचना को द्विविमीय संरचना द्वारा सरलता से प्रस्तुत किया, और शुरू के समय में तो इस नामकरण ने धूम मचा दी थी। तो आइए फिर देखते हैं कैसे क्या किया था। इस नामकरण के लिए फिशर ने ग्लिसरल्डिहाइड को आपेक्षिक विन्यास का आधार माना है। तो बच्चों यहाँ पे इस नामकरण के लिए उन्होंने जो आधार लिया था वो लिया था ग्लिसरल्डिहाइड का एक अणु। उसकी संरचना का पालन करते हुए उन्होंने DL नामकरण के कुछ नियम दिए। पहला नियम है जी फिशर प्रक्षेप सूत्र, यानी कि द्विविमीय संरचना बनाते समय क्रियाशील समूह को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर लिखना है। तो फिशर सूत्र क्या होता है ये तो आप जानते ही होंगे, नहीं भी जानते हैं तो नीचे की तरफ हम लोग चलेंगे, वहां पे आपके साथ में डिस्कस जरूर करेंगे। फिलहाल आप यहाँ पे इतनी सी छोटी सी बात ध्यान रखिए कि जो वहां पे आप प्रक्षेप सूत्र या द्विविमीय संरचना बनाएंगे दिए हुए कार्बोहाइड्रेट यानी कि ग्लूकोज, फ्रक्टोज, माल्टोज या फिर किसी भी अमीनो एसिड की, तो वहां पर जो क्रियाशील समूह होंगे वो आपको मिलेगा कीटोनिक या फिर एल्डिहाइडिक या फिर कार्बोक्सिलिक। ये हमेशा ऊपर की ओर दिखाने हैं आपको, ध्यान रखिएगा, ये पहला नियम है जी।
दूसरा नियम है जी, अंतिम समूह CH2OH से निकटस्थ पहले वाले कार्बन पर OH समूह की स्थिति को जांचना। तो एक चीज तो क्लियर हो गई जी यहाँ पे ध्यान रखने वाली कि ऊपर की तरफ जो पहला कार्बन दिखाना है वो होना चाहिए हमारा क्रियात्मक समूह वाला, यानी कि एल्डिहाइडिक हो, कीटोनिक हो या कार्बोक्सिलिक हो, और नीचे की तरफ जो हमको अंतिम कार्बन दिखाना है, अंतिम समूह दिखाना है, वो CH2OH होना चाहिए। और इस अंतिम CH2OH समूह से पहले वाले कार्बन, समझ में आ रहा है जी, निकटस्थ का मतलब क्या है, पहले वाले कार्बन पे, मान लीजिए छठा कार्बन है तो इससे पहले वाला कौन सा होगा, पांचवा। समझ में आ रहा है जी, अगर ये पांचवा है तो इससे पहले वाला कौन सा होगा जी, ऊपर की तरफ चौथा। क्लियर है। तो उस कार्बन पे आपको देखना है कि OH समूह जो है वो किधर लगा है, यानी कि वो दाएँ लगा है या बाएँ लगा है, राइट लगा है या लेफ्ट लगा है। क्लियर है जी। अब आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि यदि OH समूह दाई ओर लगा है, दाई ओर स्थित है, तो पूर्व लगन D लगाएँगे, कैपिटल D, ठीक है जी। लेकिन अगर OH समूह आपका लेफ्ट साइड है, बाईं ओर है, तो पूर्व लगन कैपिटल L लगाना है आपको। पूर्व लगन का मतलब है नाम से पहले, जैसे ग्लूकोज है तो उसके पहले क्या लिखा होता है, डी डैश ग्लूकोज या फिर कैपिटल एल डैश ग्लूकोज, है ना जी। तो नाम से पहले जो लगता है वो कहलाता है पूर्व लगन। ये आपको लगाना है OH समूह की स्थिति को देख के कि वो दाईं ओर है या बाईं ओर है। क्लियर है जी। आइए फिर एग्जाम्पल के साथ क्लियर करते हैं हम। देखिए जी, यहाँ पर ये दो उदाहरण दिए हुए हैं, दो यहाँ पे ये जो सूत्र लिखा हुआ है, ये जो लिखने का तरीका होता है ऊपर से नीचे की तरफ ऐसे, ये जो आप देख रहे हैं ऊर्ध्वाधर और जो क्षैतिज लाइन बना के प्रदर्शन होता है, यही कहलाता है फिशर प्रक्षेप सूत्र, यानी कि द्विविमीय संरचना। क्लियर हुआ जी। ये द्विविमीय या आप साधारण संरचना भी कह सकते हैं, लेकिन ये फिशर प्रक्षेप सूत्र कहलाता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो आपको दिखाया हुआ है ये है आपका ग्लिसरल्डिहाइड। जी हाँ, यही है वो ग्लिसरल्डिहाइड जिसको फिशर ने अपने जो DL nomenclature है, नामकरण है, उसके लिए आदर्श माना था। इस अणु को उसने इस संरचना को आदर्श माना था। आदर्श कैसे माना था, देखिए यहाँ पे अगर आप तुलना करें तो यहाँ पे आपको दो प्रकार के क्रियात्मक समूह दिखाई दे रहे हैं, CHO है, एल्डिहाइडिक है, OH है, OH है। क्लियर है जी। देख लीजिए दोनों अणु दोनों ही ग्लिसरल्डिहाइड है। चलिए मैं यहाँ पे लिख भी देता हूं ग्लिसरल्डिहाइड।
आप चाहे इंग्लिश में लिखें, लेकिन बात है कंसेप्ट क्लियर करने की। तो ये दोनों अणु ग्लिसरल्डिहाइड के हैं, लेकिन यहाँ पे द्विविमीय संरचना जो बनाई हुई है, फिशर प्रक्षेप सूत्र जो बनाया हुआ है, वो थोड़ा समझने वाली चीज है कि हमेशा जो अधिक क्रियाशील समूह होगा वो आपको ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर दिखाना है, यहाँ नहीं दिखाना है, यहाँ नहीं दिखाना है। क्लियर है? तो यहाँ पे अधिक क्रियाशील है सी एच ओ, इसलिए दोनों प्रक्षेप सूत्र के अंदर, दोनों फिशर प्रक्षेप सूत्र के अंदर हमने सी एच ओ को ऊपर की ओर दिखाया है। क्लियर हुआ जी? और C H two O H नीचे की ओर है। अब आप यहाँ पे देखिए कि अगर आप नंबरिंग करते हैं, एक ये पहला होगा कार्बन, क्योंकि ये अधिक क्रियात्मक है आईयूपीएसी के हिसाब से, ये नंबर तीन मिलेगा जिसको। यहाँ पे भी नंबरिंग करेंगे तो कुछ ऐसा ही होने वाला है। तो अंतिम कार्बन, अंतिम समूह है आपका सी एच टू ओ एच, इससे पहले वाला कार्बन जो होगा वो आपका निकटस्थ होगा। तो उस कार्बन पे आपको देखना है कि OH समूह की स्थिति कैसी है। तो ये देखिए यहाँ पे लगा है OH, किधर लगा है जी? इस कार्बन के लेफ्ट लगा है या राइट लगा है? तो उत्तर आएगा जी ये लगा है राइट साइड। क्लियर है? तो यहाँ पे हम लोग राइट साइड लगा है तो क्या लगाते हैं जी? पूर्ण लगन डी लगाते हैं, तो उसका नाम क्या हो जाएगा? डी ग्लिसरल्डिहाइड। क्लियर है? अब इस वाले ग्लिसरल्डिहाइड में थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं, देख लेते हैं जी। तो देखिए यहाँ पे अंतिम जो समूह है वो है सी एच टू ओ एच, उससे पहले वाले कार्बन निकटस्थ कार्बन पे आपको देखना है कि OH समूह की स्थिति क्या है, क्या वो लेफ्ट साइड लगा है या राइट साइड लगा है। तो आप देखिए ये लगा है लेफ्ट साइड इस वाले कार्बन के, जो दूसरा कार्बन है निकटस्थ जो है अंतिम समूह सी एच टू ओ एच से कार्बन पे लेफ्ट साइड लगा है, इसलिए इसके नाम में पूर्ण लगन लगाएँगे एल का, तो इसका नाम बन जाएगा एल ग्लिसरल्डिहाइड। तो ये छोटी सी एक कहानी है जो फिशर ने प्रयोग की थी DL नामकरण के लिए। इसमें ध्यान रखिएगा ये जो हमारा आदर्श, जो हमारे नियम है वो सारे डिपेंड करते हैं, वो निर्भर करते हैं ग्लिसरल्डिहाइड की संरचना पे। ग्लिसरल्डिहाइड को ये आपको याद रखना है कि जो अंतिम समूह है आपका सी एच टू ओ एच, उससे पहले वाले कार्बन पे ओ एच की जो स्थिति है वो कैसी है, वो लेफ्ट में है तो एल लगाएँगे, वो राइट में है तो डी लगाएँगे। क्लियर हुआ जी? अब थोड़ा से और उदाहरण ले लेते हैं ताकि आपको ये स्पष्ट हो जाए, कभी आप भूले नहीं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे हमने अणु दिखाए हैं, चार हमारे पदार्थ हैं, चार कार्बोहाइड्रेट हैं। यहाँ पे देख लेते हैं तो जी यहाँ पे ये सबसे जो अधिक क्रियात्मक समूह है ये सी एच ओ। और हाँ एक चीज तो भूल ही गए कि आपको पता है ना, इस तरह जो हम लोग संरचना बनाते हैं द्विविमीय संरचना, इसका नाम क्या होता है जी? बिल्कुल सही बताया, फिशर प्रक्षेप सूत्र बोलते हैं इसको, द्विविमीय संरचना होती है ये। तो यहाँ पे नंबरिंग करेंगे तो अधिक क्रियात्मक आईयूपीएसी के नियम से सी एच ओ समूह है तो ऊपर से गिनती स्टार्ट होगी, नंबरिंग स्टार्ट होगी और कुछ इस तरीके से जाएगी।
तो देखिए यहाँ पे जो ये कार्बोहाइड्रेट है, जो ये मोनोसेकेराइड आप देख रहे हैं, इसमें पाँच कार्बन है, ये पेंटोज है जी, क्लियर है, ये भी पेंटोज ही है, क्योंकि इसके अंदर आप नंबरिंग करेंगे तो पाएँगे कि पाँच ही कार्बन का ये आपका कार्बोहाइड्रेट है, पेंटोज हुए जी दोनों। अब यहाँ पे आपको बताना है कि पेंटोज कौन सा समावयवी होगा, है ना जी। तो उसके लिए नियम के अनुसार हमने यहाँ प्रक्षेप सूत्र बनाया हुआ है। आप देख सकते हैं जो अंतिम समूह है वो C H two O H है, उससे निकटस्थ जो कार्बन है सेकंड लास्ट कार्बन यानी पहले वाला कार्बन वो चौथा होगा, उस पे आपको OH समूह की स्थिति देखनी है। तो बताइए जी इसका नाम क्या होगा? हाँ हाँ बताइए ना, ये राइबोज शुगर है जी। कुछ लोगों को शंका हो रही होगी तो मैं इसका नाम भी लिख देता हूं। ये जो पेंटोज शुगर जिसकी हम लोग बात कर रहे थे, इसका नाम होता है जी राइबोज शुगर, शर्करा। तो यहाँ पे OH समूह जो लगा है CH2OH से पहले वाले कार्बन पे यानी चौथे कार्बन पे वो लगा है लेफ्ट साइड, तो उसका नाम से पहले पूर्ण लगन लगाना होगा, L का नाम बन जाएगा L राइबोज। क्लियर है जी। अब इसी प्रकार इस वाले राइबोज में देखें जो अंतिम समूह है वो CH2OH है, उससे पहले वाले कार्बन यानी कि फोर्थ कार्बन पे जाएंगे और पकड़ेंगे अपना OH समूह। वो देखना है कि कार्बन के लेफ्ट लगा है या राइट लगा है जी, राइट साइड लगा है तो राइट साइड अगर दाईं तरफ लगा है तो दाईं तरफ होगा डी पूर्ण लगन इसके नाम से पहले, और इसका नाम बन जाएगा डी राइबोज। क्लियर है जी, कोई दिक्कत नहीं। अब इस वाली शर्करा को या शुगर को या कार्बोहाइड्रेट को देखें तो इसमें फिशर प्रक्षेप सूत्र के अंदर सबसे अधिक क्रियात्मक समूह या जो यहाँ पे क्रियाशील है ऑक्सीकारक समूह है वो CHO है। नंबरिंग यहीं से स्टार्ट होगी, यहीं से शुरू होगी, एक दो तीन कार्बन चेन लेंगे हम लोग लंबे वाली, तो ये छह कार्बन की शर्करा है, हेक्सोज कहलाती है या। क्लियर हुआ जी। इसका नाम है, हाँ हाँ, अरे वाह बिल्कुल सही बताया आपको, तो सब कुछ याद ही रहता है। इसका नाम है जी ग्लूकोज, ये भी ग्लूकोज ही है, दोनों समावयवी हैं। क्लियर है? हाँ जी। तो आइए देखते हैं कौन सा ग्लूकोज कौन सा समावयवी होगा, इनमें अंतर कैसे कर पाएंगे फिशर के DL आपेक्षिक विन्यास नियम के अनुसार। तो देखिए अंतिम समूह है CH2OH, उससे पहले वाला कार्बन पांचवा है, इस पे OH की स्थिति को जरा देखिए, निहारिए किधर है जी, राइट साइड है, दाईं तरफ है, तो दाईं तरफ के लिए लगाते हैं डी पूर्ण लगन। हाँ जी सही बताया आपने, नाम हो गया डी ग्लूकोज। अब यहाँ पे नंबरिंग कर लीजिए, यहाँ पे रह गया तो एक दो तीन चार पांच और ये छठा कार्बन है जी।
छठा अंतिम कार्बन है, अंतिम कार्बन पे लगा है OH समूह, तो CH2OH समूह से पहले वाले कार्बन पांचवा होगा, उस पे आपको OH की स्थिति देखनी है, बाकी कुछ नहीं देखना है जी। तो बताइए किधर लगा है, लेफ्ट साइड लगा है, बाईं ओर लगा है, नाम से पहले पूर्ण लगन लगाएंगे, एल नाम बन जाएगा, एल ग्लूकोज। तो ये हमने कुछ यहां पे अभ्यास किया है। कार्बोहाइड्रेट हैं अलग अलग, उनको ग्लिसरल्डिहाइड के अनुसार, इस मानक के अनुसार नाम देने का तरीका हमने यहाँ पे देखा है। डी और एल पूर्ण लगन कब आता है, उम्मीद है ये आपको स्पष्ट हुआ होगा। अब थोड़ा सा और आगे लेके चलते हैं ताकि ये सवाल का हर एक हर एक बिंदु आपको पता हो, कोई भी ऐसा बिंदु ना हो जो छूट जाए, जो आपको ना पता हो, है ना जी। आप सर में खुजली ना करें, आप तुरंत सामने वाले को जवाब दें। तो आइए जानते हैं वो कौन सा बिंदु है जो अभी बाकी है पढ़ना। तो आइए बात करते हैं अमीनो एसिड में DL आपेक्षिक विन्यास की, क्योंकि DL जो नामकरण है, जो DL आपेक्षिक विन्यास है सर, वो कार्बोहाइड्रेट तक से ही सीमित नहीं है, उसके आगे भी बहुत कुछ है। और उसके आगे जो बचे हैं वो बचे हैं अमीनो अम्ल या अमीनो एसिड, उनमें भी DL नामकरण का प्रयोग होता है। तो यहां पे अमीनो अम्ल आप देख पा रहे हैं कि ऐसा यौगिक जिसके अंदर NH2 और COH समूह दोनों एक साथ होते हैं, वो यौगिक या पदार्थ कहलाता है अमीनो अम्ल। इतना तो आप जानते ही हैं। इस अमीनो अम्ल का नाम जो है, छोटे से अमीनो एसिड का नाम या अम्ल का नाम, वो है जी एलानीन। देखिए मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, थोड़ी राइटिंग गंदी है, आपकी तो अच्छी है, थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा, है ना जी, बिल्कुल सही। तो दोनों ही एलानीन है, हाँ जी दोनों ही एलानीन है। तो पहली शर्त तो वही थी कि जो क्रियात्मक समूह होगा वो ऊपर की ओर ऊर्ध्वाधर होना चाहिए, वो है। उसके बाद आपको यहां पे अमीनो एसिड में इस तरह चेन बना लेनी है फिशर प्रक्षेप सूत्र के द्वारा। तो आपको यहां पे ध्यान देना है कि इस तरह व्यक्त करने के बाद NH2 समूह की आपको देखनी है स्थिति क्या है। तो यहां पे जो NH2 समूह लगा है वो अंतिम वाले कार्बन से पहले वाले कार्बन पे उसकी स्थिति NH2 की है लेफ्ट साइड बाईं ओर, तो नाम में आप जानते हैं पूर्ण लगन लगेगा L। क्लियर हुआ जी, नाम हो गया इस समावयवी का एल एलानीन। और यहां पे आप देख रहे हैं कि अंतिम कार्बन से पहले वाले कार्बन पे जो NH2 समूह की जो उपस्थिति है वो है आपकी किधर जी, दाईं तरफ। तो नाम में पूर्ण लगन लगा देंगे डी, नाम क्या बन जाएगा जी इस अमीनो अम्ल का, डी एलानीन। तो आप देख सकते हैं दोनों समावयवी को DL से चुटकियों में कोई भी आदमी बता सकता है। प्रैक्टिस टाइम है जी, यहाँ पे हमने कुछ और अमीनो एसिड लिए हैं आपके सामने, आप देख सकते हैं सीरीन, सिस्टीन और लाइसिन। क्लियर है जी, ये हमारे कुछ यहाँ पे अमीनो अम्ल आप देख पा रहे हैं, तरीका वही है, हमने यहाँ पे इनको जो अमीनो एसिड को हैं, यहाँ पे उनको फिशर प्रक्षेप सूत्र के अनुसार व्यवस्थित कर दिया है। अत्याधिक क्रियाशील जो हमारा क्रियात्मक समूह है, वो हमने ऊपर की ओर ही रखा है और ऊर्ध्वाधर आप देख सकते हैं, यहाँ पे कार्बोक्सिलिक को ऐसे दिखाया हुआ ऊपर की ओर ही है। तो यहाँ पे नंबरिंग कर लेते हैं, वन टू थ्री, ये लीजिए, यहाँ पे नंबरिंग करेंगे, वन टू थ्री, ये लीजिए, यहाँ पे नंबरिंग होगी one two three four five और ये सिक्स। क्लियर है जी आपको? अब यहाँ पे ये तीन कार्बन का अमीनो एसिड दोनों, ये हमारे जो हैं छह कार्बन के अमीनो एसिड आप देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको अंतिम कार्बन जो है वहां पे C H two O H समूह लगा है, उससे पहले वाले कार्बन पे एन एच टू की उपस्थिति देखनी है कि वो कैसे व्यवस्थित है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो यहाँ पे इस सीरीन अमीनो एसिड में एन एच टू है, जो वो बाईं ओर है, लेफ्ट साइड है, तो उसमें पूर्ण लगन लगेगा एल, इसका नाम हो जाएगा एल सीरीन। इसकी बात करें तो यहाँ पे अंतिम कार्बन से पहले वाले कार्बन, देखिए ये C H two S H है जी, ध्यान रखिए ये एस एच है, थायोल ग्रुप। तो यहाँ पे जो एन एच टू की उपस्थिति है वो है हमारी बाईं ओर, तो उसका नाम में भी पूर्ण लगन एल लगाएंगे, इसका नाम होगा एल सिस्टीन। अब लाइसिन को पकड़िए तो यहाँ पे आपको देखना है, देखिए यहाँ पे अंतिम कार्बन में भी सी एच टू के साथ में एन एच टू समूह लगा है, तो इस पे कोई भी ध्यान नहीं देना है। ये अभ्यास कराने का मतलब सिर्फ यही है कि आपको आइडिया हो जाए। अंतिम से आपको चलना है आगे की ओर, जहां भी एन एच टू दिखाई दे, पहले वाला एन एच टू, दूसरे वाला नहीं, पहले वाला तो इन कार्बन पे तो है ही नहीं एन एच टू, यहां पे जाके मिला है आपको एन एच टू, तो उसकी जो स्थिति है वो है बाईं ओर लेफ्ट साइड, नाम से पहले पूर्ण लगन प्रीफिक्स लगेगा एल, नाम कहलाएगा एल लाइसिन। क्लियर है? DL आपेक्षिक नामकरण से लाभ, तो कोई भी सरलता से कार्बोहाइड्रेट व अमीनो अम्ल के स्टीरियो आइसोमर या समावयवीय को स्पष्ट कर सकता है। आपको पता है कि जो स्टीरियो आइसोमर होते हैं, जो प्लेन पोलराइज लाइट को घुमा सकते हैं, वो दो प्रकार के होते हैं। क्लियर है जी? एक आर होता है, एक एस होता है, है ना। लेकिन जरा कल्पना कीजिए 1908 में या उससे थोड़ा सा पहले जब कोई ऐसी व्यवस्था नहीं थी, कार्बोहाइड्रेट और अमीनो अम्ल के जो स्टीरियो समावयवी थे, स्टीरियो आइसोमर थे, उनको सरलता से व्यक्त करने का काम किया था। इस नामकरण के बाद कोई भी झट से उसके दोनों स्टीरियो आइसोमर को तुरंत व्यक्त कर सकता था। क्या ये आपको स्पष्ट है? ये इसका फायदा हुआ था। अब लेते हैं DL आपेक्षिक नामकरण के दोष। इसकी कमियां कुछ ऐसी रही कि जिसकी वजह से इसको लोग पूर्ण रूप से इसको मान्यता नहीं दे पाए। कौन सी थी वो कमियां? पहली कमी थी कि यह नामकरण केवल कार्बोहाइड्रेट व अमीनो अम्ल पर ही लागू होता है, सभी कार्बनिक यौगिकों पर नहीं। सर जब बात आती है आपकी स्टीरियो Chemistry की, तो वहां पे ये केवल कार्बोहाइड्रेट और अमीनो अम्ल के जो स्टीरियो आइसोमर होते हैं, स्टीरियो समावयवी होते हैं, केवल उनमें ही ये अंतर कर पाता है। बाकी जो कार्बनिक यौगिक है उनमें ये लागू नहीं हो पाता है। ये इसकी बड़ी कमी थी, क्योंकि किसी चीज को मान्यता तब मिलती है साइंस के अंदर जब वो हर जगह लागू हो पाए, है ना जी। तो ये तो केवल दो प्रकार के पदार्थों में ही लागू हो पाया था, तो इसलिए इस नियम को छोड़ना पड़ा और इसी को रिप्लेस किया था आरएस नामकरण ने। दूसरी कमी ये थी कि जो टार्ट्रिक अम्ल था उसके जब नामकरण में जाते हैं, उसके DL नामकरण के प्रयास करते हैं तो वहां पे भ्रम हो जाता है, बिल्कुल भी ये नियम पूर्ण रूप से लागू ही नहीं हो पाता और ये स्पष्ट ही नहीं कर पाता। एक बच्चा बोलता है कि देखो नियम के अनुसार ये डी होगा, तो दूसरा कहता है एल होगा, तो इसलिए ये भी इसकी एक बड़ी कमी बनी। और तीसरी और अंतिम कमी यह थी कि यह कार्बनिक यौगिकों में केवल एक किरल कार्बन के विन्यास को ही निरूपित करता है, परंतु यौगिक के अन्य किरल कार्बन को नहीं। भाई अगर आपने कार्बोहाइड्रेट को देखा होगा तो आपको पता है, ग्लूकोज की बात कर लेते हैं या फ्रक्टोज की बात कर लेते हैं, तो बंधु उसके अंदर एक से ज्यादा कायरल या किरल कार्बन होते हैं। क्लियर है जी। लेकिन इस फिशर के DL आपेक्षिक नामकरण की सबसे बड़ी कमी यह है कि कोई भी अगर आपके पास ऐसा कार्बनिक पदार्थ है जिसके अंदर एक से ज्यादा किरल कार्बन है, तो जो बाकी बचे हुए किरल कार्बन है उनके बारे में कुछ भी, ये उनके समावयवी के बारे में या उनके बारे में, उनकी व्यवस्था के बारे में कुछ भी ज्ञान नहीं दे पाता है, उन पे नामकरण नहीं लगता है। ऐसा ही अमीनो अम्ल में है जी, स्पष्ट है। तो ये इसके तीन मुख्य दोष हैं जिसकी वजह से DL नामकरण को पूर्ण रूप से मान्यता नहीं मिली है और इसको रिप्लेस किया, इसको प्रतिस्थापित किया एक बड़े नियम ने जिसका नाम है आरएस नामकरण, और आरएस नामकरण को पूर्ण रूप से मान्यता प्राप्त है। ये हर प्रकार के कार्बनिक यौगिक के स्टीरियो आइसोमर के स्टीरियो Chemistry में पूर्ण रूपेण ये मान्यता प्राप्त है, कहीं भी ये गलत सिद्ध नहीं होता है। तो बच्चों आज आपने जाना DL नामकरण कैसे होता है, कैसे कार्बोहाइड्रेट में लगाते हैं, कैसे अमीनो अम्ल में लगाते हैं, क्या इसके लाभ हैं और क्या इसकी कमियां हैं। उम्मीद है आज ये आपको पूर्ण रूप से स्पष्ट हो चुका होगा। Thanks for watching.